हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग? तो सबसे पहले तो नए साल की आप सबको बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। उम्मीद करते हैं कि आपका ये साल बहुत अच्छा गुजरेगा। तो आज हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है exact differential equation. Exact differential equation होती क्या है और इसको कैसे सॉल्व किया जाता है, इसके बारे में हम अभी आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
किसी भी
Exact differential equation का सोल्यूशन निकालने के लिए आपको कुछ मेथड्स फॉलो करने पड़ेंगे, तो आइए उन मेथड्स के बारे में डिस्कस करते हैं। तो <clears throat> number one से शुरू करते हैं। सो नंबर वन होता है कि <clears throat> कोई भी हमारे पास इक्वेशन दी होगी, Differential equation, हमने उसको लिखना है m d x plus n d y equal to zero में। हमने उसको इस, इस टाइप से लिख दिया। फिर हम जब उस इक्वेशन को हम इस इक्वेशन से कंपेयर करेंगे तो हमारे पास m और n की वैल्यू पता चल जाएगी, m की वैल्यू और n की वैल्यू पता चल जाएगी। फिर हम उस m और n की वैल्यू को पार्शियल डिफ्रेंशिएट करेंगे। M को करेंगे y के साथ, n को करेंगे x के साथ, ठीक है, और दोनों को इक्वेट कर देंगे। इससे क्या होगा कि वो इक्वेशन जो होगी वो एग्जैक्ट हो जाएगी। क्या करेंगे, curly m over curly y is equal to curly n over curly x. ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हो गए, तो इसका मतलब क्या है, इक्वेशन क्या है, एग्जैक्ट है। और अगर इक्वेशन एग्जैक्ट होगी तभी हम उसका आगे सोल्यूशन निकाल सकते हैं। अगर ये दोनों एक दूसरे के इक्वल है तो इक्वेशन एग्जैक्ट है और उसका सोल्यूशन होगा। उसका सोल्यूशन क्या होगा, वो होगा एम डी एक्स प्लस, ये इसमें क्या होगा, m d x y as constant लेंगे हम इसमें, y as constant, y as constant plus term in N, term in N not containing x, not containing x and dy is equal to c, any constant. Okay, किसी भी, किसी भी Differential equation का जो सोल्यूशन होगा वो यही होगा। तो आप इसको याद कर लो, हम सभी के सभी जो सोल्यूशन होंगे हम इसी से ही निकालेंगे। चलिए हम कोई छोटा सा एग्जाम्पल लेके इसको जल्दी से सोल्व करके आपको समझाने की कोशिश करते हैं। <clears throat> तो चलिए देखिए, मैंने ये क्वेश्चन लिख लिया है, हम इसको सोल्व करने की कोशिश करते हैं। तो ऊपर मेथड्स मैंने आपको जो बताए हैं इन्हीं मेथड से हम इसको सोल्व करेंगे। तो चलिए जल्दी से हम कंपेयर करते हैं। M d x plus n d y equal to zero के साथ हमने इसको कंपेयर किया। एम की वैल्यू क्या आ गई, एम इज इक्वल टू, ये पूरा एम की वैल्यू आ गई ना, x raise to power four minus two x y square plus y raise to power four. Okay, एंड एन की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, एन इज इक्वल टू, अब देखो हमारे, हमारी जो इक्वेशन थी वो थी m d x plus n d y, और यहाँ पर देखो यहाँ पर है माइनस का साइन, तो इसका मतलब क्या एन, एन की जो वैल्यू ये है इसके साथ हम माइनस का साइन भी लेंगे, तो क्या आ जाएगा माइनस, माइनस के साथ मैंने मल्टीप्लाई कर दी हर एक टर्म को, minus two x square y plus four x y cube minus के साइन वाई। ओके, हमारे पास एम और एन की वैल्यू आ गई। इसके बाद हम स्टेप टू क्या करते थे, एम को हम पार्शियल डिफ्रेंशिएट करते थे वाई के साथ, एन को हम पार्शियल डिफ्रेंशिएट करते थे एक्स के साथ। तो करते हैं curly m over curly y and curly n over curly x, ये निकालेंगे अभी हम। <clears throat> तो curly m over curly y क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा, देखो ये वाली टर्म तो होगी नहीं क्योंकि हम पार्शियल डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, तो इसको हम करेंगे पार्शियल डिफ्रेंशिएट, तो ये आ जाएगा माइनस, पावर रूल लगाया four x y plus four y cube, आया समझ में? पार्शियल डिफ्रेंशिएट किया तो जो इसमें वाई हो गया हम उसी उसी टर्म को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो इसमें तो वाई तो था नहीं, तो ये इसको करने की ज़रूरत नहीं है। और इसको किया पावर रूल लगाया, एक्स को नहीं करेंगे वाई को करेंगे, वाई को किया पावर रूल लगाया, टू पहले आ गया, two into two four, minus four x y, power rule लगाया, इसमें देखो जो एक्स आएगा ना इसमें, इसको हमने कांस्टेंट ही लेके चलना है, minus four x y plus power rule लगाया four y cube. Okay clear है ना? तो सिमिलरली हम यहाँ पर इसको भी डिफ्रेंशिएट करेंगे, बट इस इस बार हम जो आ, कर रहे हैं वो एक्स के साथ कर रहे हैं, तो एक्स वाली टर्म को करेंगे। देखो यहाँ साइन वाई आ गया, साइन वाई को करने की जरूरत नहीं है, तो हम इन दोनों को करेंगे पार्शियल डिफ्रेंशिएट, तो हमारे पास आ जाएगा, इसको करते पहले ये आ जाएगा minus four x y plus four y cube. Okay देख लो, minus four x y plus four x को किया, एक्स के साथ करना था ना, एक्स को किया one y cube. Okay clear हो गया ना? तो यहाँ पर यहाँ पर गड़बड़ी मत कर देना, नहीं तो यहीं से आपका जो क्वेश्चन होगा वो गलत हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर क्या ये दोनों इक्वल आ रहे हैं, देखो एक दूसरे के इक्वल आ रहे हैं, minus four x y minus four x y plus four y cube plus four y cube. Okay ये दोनों इक्वल हो गए, तो देन इसका मतलब क्या है, the given equation is exact, the given equation is exact, then its solution is, इसका सोल्यूशन क्या होगा, होगा m d x y s constant लेके चलेंगे हम, plus term in N not containing x d y is equal to c. Okay, किसी भी Differential equation का सोल्यूशन यही होगा, बस हमने उसको देखना है कि वो एग्जैक्ट है या नहीं है। तो <clears throat> इसमें हम वैल्यू पुट कर देते हैं, एम की वैल्यू पुट की, एम की वैल्यू हमने ये लिखी थी, लिख देते हैं जल्दी से, y as constant लेके चल रहे हैं हम इसमें, plus term in n not containing x. N की हमने ऐसी टर्म लेनी है, यहाँ देखिए एन की हमने ऐसी टर्म लेनी है जो कि x को कंटेन नहीं कर रही है। देखो यहाँ पर x आ रहा है, यहाँ भी x आ रहा है और यहाँ पे नहीं आ रहा है, हम ये वाली टर्म ले लेंगे तो क्या आ जाएगा, minus sine y and d y is equal to c, और यहाँ भी डी एक्स आएगा, डी एक्स। ओके क्लियर। इसके आगे करते हैं हम, यहाँ पर हम y एज कांस्टेंट लेके चल रहे हैं तो इसको हम जल्दी से करते हैं। तो क्या आ जाएगा, x raise to power, power rule five upon five minus two x y. तो यहाँ देखिए x raise to power five upon five minus two x पे पावर रूल लगाएंगे हम यहाँ पे, क्योंकि y को हम कांस्टेंट लेके चल रहे हैं तो x पे लगाएंगे पावर रूल, तो ये बन जाएगा x square over two and y square, y square वैसे का वैसे ही रहा। Okay plus y raise to power four. ये देखो यहाँ पर ये थी कांस्टेंट, हमने इसको मान लो ये कांस्टेंट ले लिया तो इसको हम डिफरेंशिएट, इसको हम इंटीग्रेट नहीं करेंगे तो इसको हम कांस्टेंट मान के बाहर ले लेंगे तो अंदर क्या बचेगा, वन या फिर सीधे डी एक्स ही बचेगा। तो डी एक्स की इंटीग्रेशन क्या होती है, एक्स होती है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक एक्स भी मल्टीप्लाई होगा। ओके फिर नेक्स्ट माइनस, ये वाला माइनस मैंने बाहर ले लिया ना, और साइन वाई की डिफरेंट इंटीग्रेशन क्या होती है, वो होती है माइनस के कोस वाई। ओके तो ये माइनस माइनस प्लस बन जाएगा, ये बन जाएगा cos y is equal to c हमारे पास, और यही आ गया solution, solution of given differential equation. I hope guys आपको समझ में आ रहा होगा। सिर्फ टोटली तीन स्टेप्स हैं जो आपने फॉलो करने हैं, जो मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं, ठीक है। इन स्टेप्स को फॉलो करके आप किसी भी क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हो, किसी भी differential equation का सोल्यूशन निकाल सकते हो। तो चलिए ये तो बात थी कि अगर वो दोनों m और n की हम जब पार्शियल डिफ्रेंशिएट करके हम एक दूसरे से इक्वेट करते हैं तो वो एग्जैक्ट हो जाती है। अगर मान लीजिए कि ये एक दूसरे के इक्वल नहीं आ रही है, अगर ये एक दूसरे के इक्वल नहीं आ रही है तो हम किसी भी differential equation का सोल्यूशन कैसे निकालेंगे, क्योंकि मैंने कहा था कि अगर ये दोनों इक्वल आएंगी तभी उसका सोल्यूशन निकलेगा। तो ऐसे में इन दोनों को इक्वल करने के लिए हम किसी फंक्शन या किसी टर्म के साथ दी हुई differential equation को मल्टीप्लाई करेंगे। जब हम उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये दोनों जो होंगी एक दूसरे से इक्वेट, इक्वेट हो जाएंगी, एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगी। तो ऐसे में हमने जिस फंक्शन या जिस टर्म के साथ हमने उस इक्वेशन को मल्टीप्लाई किया हम उसको बोलते हैं integrating factor. Integrating, integrating factor जिसको हम I F के साथ डिनोट करते हैं। अब हम आगे इसके, इसी के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसके जो हैं पांच मेथड होते हैं, मैं जो बारी बारी से आपको डिस्कस भी करूंगा उनके बारे में। पांच मेथड्स होते हैं Integrating Factor निकालने के, क्योंकि हम किसी भी टर्म के साथ हम ऐसे ही मल्टीप्लाई तो नहीं कर सकते ना। तो चलिए मेथड वन को डिस्कस करते हैं।
तो चलिए <clears throat> पाँच रूल्स हैं, हम उनमें से पहला रूल करने वाले हैं, रूल नंबर वन। ओके, तो रूल नंबर वन के अकॉर्डिंग क्या है कि हमारे पास वही दी होगी m d x plus n d y, हमारे पास इक्वेशन दी होगी जो कि एग्जैक्ट नहीं है। ओके, तो हम इसका जो सोल्यूशन निकालेंगे उसका हम Integrating Factor निकालेंगे। वो कैसे निकालेंगे, हमने सबसे पहले चेक करना है, हमने चेक करना है कि वो दी हुई Differential Equation होमोजीनियस है या नहीं है। तो होमोजीनियस चेक कैसे करते हैं, मैं आपको एक एग्जांपल लेके बताता हूँ होमोजीनियस चेक करने के लिए। ओके गाइज, मैंने ये एक Differential Equation ली है, मैं इसमें आपको बताता हूँ कि होमोजीनियस कैसे चेक करते हैं। होमोजीनियस हम चेक करते हैं कि जो भी यहाँ पर वेरिएबल हैं उनकी पावर्स सभी की इक्वल होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो y की पावर तीन है, यहाँ पर देखो y की पावर एक, x की power two, two plus one three हो गए, यहाँ भी थ्री, यहाँ भी थ्री। सिमिलरली यहाँ पे x की पावर वन, y की power two, two plus one three, x की पावर थ्री। तो यहाँ पर सारे के पावर जो जितने भी यहाँ पर टर्म्स हैं उन सभी की पावर जो है थ्री है। तो इसका मतलब है कि ये जो गिवन Differential Equation है ये होमोजीनियस है। तो आपने ऐसे ही चेक करके सभी क्वेश्चनों को सॉल्व करना है। तो ठीक है, रूल नंबर वन में हमने सबसे पहले होमोजीनियस चेक कर लिया। अब हम आगे इसको सॉल्व करते हैं। अगर दी हुई Differential Equation होमोजीनियस है तो उसका जो Integrating Factor होगा, Integrating Factor जो होगा वो होगा one over m x plus n y. Okay, ये Integrating Factor कब होगा, जब दी हुई Differential Equation जो है वह होमोजीनियस होगी। ओके, हम एक क्वेश्चन लेते हैं, उससे आपको ज़्यादा क्लियर होगा। तो चलिए हम एक क्वेश्चन के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो हम क्वेश्चन लेते हैं three x y square minus y cube d x minus two x square y minus x y square d y is equal to zero. Okay, हम इस क्वेश्चन को सोल्व करने की कोशिश करते हैं। तो ये देखो, हम इसको कंपेयर करेंगे m d x plus n d y के साथ। एम की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी three x y square minus y cube and n की वैल्यू माइनस साइन साथ में लेके चलेंगे, माइनस के साथ हम इसको मल्टीप्लाई भी करेंगे तो ये आ जाएगा minus two x square y minus minus plus x y square. Okay, m और एन की वैल्यू हमारे पास आ गई और <clears throat> हमने, हम इसको अगर पार्शियल डिफ्रेंशिएट भी करेंगे हम तो हमें देखने से क्लियर पता लग रहा है कि ये दोनों जो है वो एक दूसरे के इक्वल नहीं आएँगे। तो ये गिवन Differential Equation जो है वो एग्जैक्ट नहीं होगी।
जब वो गिवन differential equation एग्जैक्ट नहीं होगी तो हमने क्या चेक करना है, रूल नंबर वन के अकॉर्डिंग हमने चेक करना था कि वो होमोजीनियस है या नहीं है। तो हम चेक करते हैं होमोजीनियस है या नहीं है। तो यहाँ देखिए x की पावर वन, y की power two, two plus one three, y की power three, x raise power two, y raise power one, two plus one three, यहाँ भी वन और टू थ्री। यहाँ पर देखिए पूरे सभी जितने भी वेरिएबल हैं उन सब की पावर जो है वो थ्री है। तो ये जो given differential equation is homogeneous, और जब होमोजीनियस होगी तो इसका जो सोल्यूशन होगा मीन्स Integrating Factor जो होगा इसका वो होगा one over m x plus n y. One over m की वैल्यू लेते हैं, उसको एक्स के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। मैं डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, three x square y square minus x के साथ मल्टीप्लाई करेंगे x y cube plus n n into y. N हमारे पास ये है, इसको हम वाई के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा minus two x square y square और प्लस एक्स वाई स्क्वायर है, हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे वाई के साथ ही बन जाएगा एक्स वाई क्यूब। ओके, तो ये आ जाएगा हमारे पास one over three x square y square minus x y cube minus two x square y square plus x y cube. इसके साथ ये कट गया और इसमें से हम माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, ये बचेगा one over x square y square. Okay, ये आया ना हमारे पास, और यही जो है वो Integrating Factor है। तो हमारे पास जो Integrating Factor आया वो क्या आया, one over x square y square. इसके बाद हम क्या करते थे, Integrating Factor को हम मल्टीप्लाई कर देते थे गिवन differential equation के साथ। तो हम वही करेंगे, इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे इस इक्वेशन के साथ। जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो <clears throat> इस टर्म के साथ हम अलग से कर सकते हैं, इसके साथ भी हम अलग से करेंगे। मतलब जो Integrating Factor होगा वो दोनों के साथ मल्टीप्लाई होगा। Three x y square minus y, three x y square minus y cube over integrating factor ये था ना, हम इसके साथ इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा x square y square and here is d x minus equation थी ना minus two x square y, तो हम इसी के साथ कर रहे हैं पर <clears throat> minus two x square y minus x y square over x square y square and here is d y is equal to zero. हम इसको थोड़ा सा और भी ज़्यादा सोल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या आएगा, हमने आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से बताना है, तो इसको और ज़्यादा हम सोल्व करते हैं जिससे कि स्टार्टिंग में ही आपको कोई परेशानी ना हो। तो थ्री एक्स वाई स्क्वायर दोनों का अलग कर देते हैं ना denominator, x square y square minus y cube x square y square, here is d x minus, similarly यहाँ भी आ जाएगा two x square y x square y minus x y square over x square y square, here is d y equal to zero. Okay, तो अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे x के साथ एक x कट जाएगा, y स्क्वायर के साथ y स्क्वायर कट जाएगा। चलिए हम काटते जाते हैं। अभी y स्क्वायर के साथ y स्क्वायर कट गया, x के साथ एक x कट गया, y स्क्वायर के साथ ही कट जाएगा, यहाँ भी x के x स्क्वायर के साथ x स्क्वायर कट गया, y के साथ y भी कट गया। I think I do something wrong, here is square, here is square, then y के साथ ये कट गया, यहाँ पर y बचेगा, and x y square x square y, यहाँ वाई स्क्वायर के साथ वाई स्क्वायर कट गया, एक्स के साथ एक्स कट गया। ओके, तो हमारे पास क्या क्या बचा हम वही लिख देंगे। यहाँ पर बचा हमारे पास three over x minus y over x square d x minus two over y, bracket में लिख रहे हैं हम minus two over y minus यहाँ पे वन ओवर एक्स बचा था, one over x and d y is equal to zero. Okay, हमने इसको अलग अलग किया ताकि आपको आगे इंटीग्रेशन करने के लिए भी आसानी हो। अब हम इंटीग्रेशन करेंगे, हमने Integrating Factor के साथ हमने इसको मल्टीप्लाई कर दिया। अब हमको पता है कि जो ये जो differential equation हमने जो सोल्यूशन निकाल रहे हैं, ये जो हमारे पास differential equation आई है ये एग्जैक्ट है। तो इसका जो एग्जैक्ट है तो इसका सोल्यूशन कैसे होगा, m d x y as constant लेके चलते हैं हम, y as constant plus term in N not containing x, not containing x, dy is equal to c। Okay, तो यहाँ पे से देखिए m की वैल्यू हमारे पास ये है और n की वैल्यू हमारे पास ये है, बट साथ में माइनस का साइन भी, माइनस के साइन का आप ध्यान रखा कीजिए, पेपर में बच्चा यहीं पे गलती कर देता है। तो m d x y as constant, m की वैल्यू हमने पुट की three x minus y over x square, here is dx and y as constant, Plus term in N not containing x. तो एन की वैल्यू हमारे पास ये है और देखिए ये वाली टर्म में एक्स आ रहा है, इस टर्म में नहीं आ रहा है, तो हम इसको लिख लेंगे, ठीक है। इसीलिए तो हमने इसको अलग अलग किया था ताकि आपको यहाँ पे आसानी हो कि जो हम टर्म एन में से जो हम टर्म लेंगे उसको आपको निकालने के लिए आसानी हो। तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस, माइनस का साइन मैंने साथ में लिया, ये आ जाएगा टू वाई एंड साथ में d y is equal to c, constant के इक्वल होता है ना। तो इसको हम सोल्यूशन निकालेंगे, वाई एस कांस्टेंट लेके चल रहे हैं हम, इसको करेंगे <clears throat> तो यहाँ पे क्या आ जाएगा थ्री हमारे पास कांस्टेंट आपके बाहर आ जाएगा, थ्री बाहर आ गया, वन ओवर एक्स की हम इंटीग्रेशन करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा लॉग ऑफ एक्स, एंड यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस का साइन है ना, और वाई तो कांस्टेंट ही है, तो ये आ जाएगा minus y and x square, यहाँ पर बचेगा one over x square, one over x square की इंटीग्रेशन क्या होगी, यहाँ पे कर देता हूँ मैं। देखो वन ओवर एक्स स्क्वेयर है ना, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, x raised power minus two, और यहाँ पे हम इंटीग्रेशन वाला रूल लगाते हैं तो ये आ जाएगा x raised power minus two plus one over minus two plus one, ये आ जाएगा x raised power minus one over minus one, और इसको हम कैसे लिख सकते हैं माइनस वन ओवर एक्स, ठीक है ना। हम इसको ऐसे लिखेंगे ना तो इसकी इंटीग्रेशन क्या हो जाएगी माइनस वन ओवर एक्स, तो यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा प्लस वन ओवर एक्स, ठीक है। यहाँ पर पता लग गया ना कैसे किया। यहाँ पे करेंगे भी हम माइनस टू को हमने बाहर ले लिया क्योंकि कांस्टेंट है, और वन ओवर वाई की हम इंटीग्रेशन करेंगे वो हो जाएगी log of y is equal to c, और यही हमारा जो है कंप्लीट सोल्यूशन निकल आया। ओके, दिस इज आंसर। तो इजी था ना ये मेथड। आज की जो वीडियो है ये थोड़ी लंबी हो चुकी है, बाकी के फोर रूल्स भी हैं, हम उनको भी डिस्कस करेंगे जल्दी ही। बाकी के रूल्स की वीडियो भी अपलोड हो जाएगी, तब तक मैथ्स की प्रैक्टिस करते रहिए। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।